कॉंडम प्रयोग के लाप के बारे में अक्सर लोग जानते होते हैं लेकिन कॉंडम के भी कुछ ऐसे साइड एफेक्ट है जिसकी लोगों को अमोमन कम ही जानकारी होती है कॉंडम ना केवल आपकी सेक्स लाइब को प्रभावित कर सकते हैं बलकि आपको यौन सम्बंधित बीमारियों का भी सिकार बना सकते हैं आईए जाने कॉंडम के साइड एफेक्ट के बारे में पहला दर्द एवं एलर्जी ऐसा देखा गया है कि लगातार अर्थाथ सब्ता है में दो से अधिक बार कॉंडम का उप्योग करने से यौनी की आंतरिक परत और जिल्ली में समवेदन सीलता कम या समाप्त हो जाती है जिसके कारण इस्तरियों की यौनी से इस्खलित होने वाले प्राक्रतिक लुब्रिकेंट चिकनाई युक्त द्रव्यों का सतह इस्खलन कम हो जाता है या पूरी तरह से बंद भी हो जाता है जिसके चलते यौनी में खरास या सुखापन आता दिखा गया है जिसके कारण कॉंडम का अधिक उप्योग करने वाली और तों की यौनी इस पर सकातर चुवन से ही तर्द महसूस होने वाली हो जाती है ऐसी इस्थिती का सामना कर रही इस्थियों द्वारा अपने प्रेमी या पती के साथ बिना कॉंडम के सेक्स करने पर यौनी में आसेहनी तर्द, जलन, एलर्जी और खुजली होना आम बात है दूसरा यौनी ग्रीवा में कट या घाओ कॉंडम का अधिक उप्योग करने से यौनी ग्रीवा में कटाओ और छिलन के साथ-साथ दर्दनाक घाओ भी होते देखे गए हैं जिसके चलते यौनी में सूजन आ जाती है यौनी में सूजन की इस्थिती में सेक्स करने पर यौनी का आंतरिक हिस्सा फिर से घायल हो जाता है जिससे यौनी में फिर से चक्म हरे हो जाते हैं कई बार चक्मों से रक्तिस्त्राव भी होने लगता है जिसे इस्त्रियां आसमय मासिक चक्र का आना मान कर उसकी परवाय नहीं करती है और इस कारण से उन्हें जननांगों और गरवासाय में भेंकर संक्रमण फैलने का खत्रा हो जाता है जिससे योनी ग्रीवा या गरवासाय में कैंसर होने का भी खत्रा बना रहता है तीसरा लेटेक्स के बने कॉंडम लेटेक्स के बने कॉंडम आपको गरवधारण और यौन संचारित रोगों से बचाते हैं मगर ये ऐलर्जी का सबसे आम कारण हैं और सेक्स के दोरान इस्तरी की प्रतिक्रिया को गटा देते हैं क्योंकि इसके प्रयोग के कारण योनी में सुखा पन और कुजली के रूप में देखा गया है इसका सबसे खराब दुस्प्रभाव है इस तरी पूरुस के जननांगों पर गंभीर दाने या जान लेवा आगात के रूप में दिख सकता है चौथा योनी की प्रती रक्षा प्रणाली को नुक्सान प्रक्रती ने जननांगों को खुद ही अपनी प्रती रक्षा की जनमजाद सकती प्रदान की लेकिन यदि सब्ताह में दो बार से अधिक कॉंडम का उपयोग किया जाता है तो कॉंडम याने की कॉंडम योनी की प्रती रख्चा प्रणाली को नुकसान पहुंचा सकता है इसके उपयोग से योनी की अमली अवाद्था वरण में उधल पुतल पैदा हो जाती है